हर्याड़ा के पानिपत में योग गुरू बाबराम देव पहुंचे जहां उन्होंने किसानों को लेकर कहा कि केंद सरकार को तीन साल के लिए किर्शी कानूनों को इस्तागित कर देना चाहिए और सरकार को किसानों के साथ बैठ कर किसानों और देश के हित की नीतियों पर चर परवारी के यहां शादी समाहरों में पहुंचे थे जहां उन्होंने ये सारी बाते कहीं। कोई भी बिजनेस हो सर्वीसी जों सुधार की जरूरत कहां नहीं है। तो एक सुधारवादी कृष्कानोनों की आवश्यक्ता तो अग्रिकल्टर सेक्टर में रहेगी। इसमें ये गतिरोध खत्म करके और मिल बैठ करके जो किसानों के हित्की नीटिया है। उनकी बनाने की बात हो जाए बस इतनी सी बात है। चमारा जी जो इसकार कानून बढ़ाए गए इसमें कुछ काड़ा है। देखो भाई काड़ा और सफेद तो आदमी की नियत पर होता है। मैं ना किसी सरकार का प्रवक्ता और भाई ना हमने कोई कोंटेक्ट एग्रिकल्चरिंग करनी है कोई। मैं एक बात जरूर कहता हूं। भाई ये जो पूरा घतिरोध है ये खत्म होना चाहिए। कानौनों में जो संसोधन आवश्यक थे रिक्वाइड थे जो किसानों ने सुझाओ दिये हैं। उनमें काफी चीजें सरकार ने मान भी ली है। और बात तो यहां अड़ी भी है कि भाई वापस लेनो। तो भाई जब दो तीन साल तक भी मैं कहा रहा हूं कि ये स्थगित होने का कार्यक्राम हो सकता है। तो फिर समाधान तो निकल गया है ना। तीन साल के लिए कानुल संगित करवा दो। और जो आवशक हो जो किसानों के हित्मे हो देश के हित्मे हो उस तरह का एक मिल बैठके तब तक तक एक तयार कर लो मसुद्दा। तो इतनी सी बात इसमें गतिरोद फिर अड़ेगा का है। इनकी लगबक 10 से 11 दोर की वाची तोड़े है। किसे भी बाद कर कोई राजी नहीं है। देखो पीच के रास्ते के बिना समाधान नहीं निकलेगा। सरकार भी पीछे नहीं अटने वाली। और किसान का हम भी पीछे नहीं अटते। तो बाद दोन्नों तरफ से भाई यू हो कि भाई आम तो पीछे नहीं आटते। फिर तो लठाई भजा भाई। तो किसान के नेता भी तो ज्यादा होगे ना जी। चाड़े चाड़े से कैसे बात होगे। रेजिस्ट्रेशन के लिए कॉल करें। 9560464170 9560464170